Hello students, आज हम परेंगे बुलबुल पक्षी के बारे में, जो कभीता तुम्हारे बुक में दिया हुआ है, ठीके? ये पढ़ने, एक कभीता पढ़ने से पहले, बच्चों बोलो तो क्या तुमने कभी बुलबुल पक्षी देखा है? तो बुलबुल पक्षी कहां रेता है? बुलबुल पक्षी बाग बगीचे में रेता है, और कौन से पर में? पीपल और बरगत के पेर में, ठीके? और बुलबुल पक्षी केसी दिखती है बुलबुल पक्षी का नीचे का पूच का रंग लाल रंग का होता है उसका सीर का रंग काला होता है और उसका जो शरीर होता है वो बुड़े रंग का होता है बुड़ा रंग मतलब क्या है? ब्राउन कलर का ठीके? चित्रा में भी देखो उसके शरीर का रंके सा है बूरे रंका है ना तो अभी बोलो तो बुलबुल पक्षी क्या खाएगी बुलबुल पक्षी तो पेर में रेती है पीपल और बरगत के पेर में रेती है तो वो क्या खाती है वो जो पीपल और बरगत के पेर में जो कीरे होते हैं वो ढून ढून कर खाती है ठीके और वो आप और कहां रहेगी वो वो अपना घोसला कहां बनाएगी पीपल और बरगत के पेर में ही बनाएगी पेरों में ही बनाएगी क्योंकि वो बाग बगीचे मे रेती है हमारी तरह घर पे नहीं रेती है तो वो अपना गोसला बनाने के लिए क्या करती है वो अपना गोसला बनाने के लिए सूखे घास और चोटे जो पोदे होते हैं उसके जड़ ढूनकर वो अपना गोसला बुनती है ठीके तो अभी हम शुरू करते हैं अपने बूक में जो कभीता दिया हुआ है क्या लिखा है? बूदबर का दिन था, सुबह हुई तो बूदबर का दिन था और जब सुबह हुई तो क्या हुआ? सब फूल बारी गए यह सारे जो बच्चे हैं चित्रों में वो सारे फूल बारी गए ठीके फूल बारी मतलब क्या बाग बगी चाही जहां फूल होते हैं जहां हर तरह का फूल और फूल उगता है ठीके तो वहां क्या होड़ा था बुल-बुल डाल पर चहेक रही थी तो जो बुल-बुल पक्ष बुल बुल बक्षी थी वो क्या कर रही थी डालों पर चेक रही थी बहुत तेज बोल रही थी उसके बाद खेल रही थी ठीके और उसकी मिठी आवाज सुन कर जो सारे बच्चे थे वो लोग बहुत खुश है ठीके तो कौन से बच्चे थे कितने सारे बच्चे थे देखो अ सारे बच्चे कितने हस रहे हैं तो वो सारे बच्चे बुलबुल बक्षी को देखकर बहुत खुश हो रहे हैं। वाँ वाँ इतना मदूर गीत और सारे बच्चे क्या बोल रहे थे वाँ वाँ ये पक्षी तो कितना सुन्दर गाना गा रही है। और वो लोग खुश होकर सारे बच्चे खुश होकर नाच रहे थे। और गाँ ऱहे हैं।